स्वागत है दोस्तों ताजाख खबरों में तो इस समय रायपूर से बड़ी खबर सामने आई हैं, भारत में तेजी से बढ़ रहा है ओमिक्रॉन, रायपूर से आई ये चौकाने वाली खबर, रायपूर, देश में कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रॉन तेजी से फैल रहा ह कई राजियों में मामले अब बढ़ रहे हैं इस बीच नए वेरियंट को लेकर अलट रहने की जरूरत है जरूरी है कि चत्तीसगर में जाज का दाइरा बढ़े लिकिन राजधानी में टारगेट से कम जाज हो रहा है वही कई सेंटर ऐसे हैं जहां शनिवार को एक भी सैंपल नहीं लिया गया ऐसे में कोरोना के फैलाव की आशंका बढ़ जाती है शनिवार को जारी मेडिकल बुलिटिन के अनुसार प्रदेश भर में 14,266 टेस्ट हुए इनमें अकेले राजधानी में 2,247 जाज हुए जबकि जाज का लक्षे 4,450 रखा गया है 50.49 प्रतिशती जाज में 4 मरीज कोरोना पॉजिटिव पाए गये हैं जबकि अभनपूर, तिल्दा और बिर्गा में एक भी सैंपल कलेक्ट नहीं हुआ राइपूर जिले के ब्लॉक स्तर में जाज पूरी तरह से ठप हो गया है जबकि नए वैरियंट के खत्रे को देखते हुए कोरोना जाज जरूरी है बुलिटिन के मुताबिक प्रदेश में शनिवार को 31 नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों की पहचान की गई है और 28 मरीज स्वस्थ होने के उपरांध डिस्चारज रिक्वर्ड हुए वही राज्य में शनिवार को कोरोना संक्रमित एक भी मरीज की मौत नहीं हुई है फिलहाल सबसे ज्यादा मरीज दुर्ग, राजधानी रायपूर, रायगर, कोर्बा, जांजगीर, चामपा और विलासपूर में सक्रिय है